Hello friends, welcome to my channel Indian Law Academy. आज हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh public service commission की ओर से जो एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट निकाली गई थी 176 पोस्ट के लिए, उसके एडमिट कार्ड इशू कर दिए गए हैं कमीशन की ओर से। तो आप ये एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और जो रिटन टेस्ट की डेट दी गई है वो sixteenth of November twenty twenty one दी गई है। जो कमीशन है, कमीशन ने एग्जामिनेशन डेट डिक्लेयर कर दी है और ये एडमिट कार्ड भी इसके इशू कर दिए गए हैं। UPSC public service commission APS admit card in the last week of October में। फिर इसके बाद ये जो साइट दी गई है ऑनलाइन, इस पे जाके आप एडमिट कार्ड अपना इशू कर सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं। Sixteenth November twenty twenty one admission date कर दी गई है, जो कि वन सेवेंटी सिक्स पोस्ट के लिए है और बहुत अच्छी पोस्ट है ये। एग्ज़ामिनेशन अथॉरिटी नेम जो है Uttar Pradesh public service commission इसको कंडक्ट करवा रहा है। एडिशनल प्राइवेट सेक्रेटरी की पोस्ट के लिए 176 पोस्ट है। 16 नवंबर 2021 को ये एग्ज़ाम, रिटन एग्ज़ाम होगा इसमें और इसके बाद इंटरव्यू भी है इसमें two weeks before the exam date, ठीक है। और ये इसकी साइट, ऑफिशियल वेबसाइट दे रखी है, साइट दे रखी है, इस पर जाके आप एडमिट कार्ड क्लिक कर या डाउनलोड कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम देखते हैं, ये इसके लिए एक वीडियो बनाने के लिए मुझे एक व्यूवर ने बोला था, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ कि इसकी एग्ज़ाम डेट वगैरह पूछी गई थी। हो सकता है उनको फ्यूचर में इस एग्ज़ाम के लिए अप्लाई करना हो, या कुछ जो लोग इसके लिए अप्लाई किए हैं वो लोग इसके एडमिट कार्ड इशू कर सकते हैं। हिंदू, हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है ये एग्ज़ाम, इसलिए इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और फिर उसके बाद इसमें पेपर वन में जो है पेपर किस तरह से सिलेबस या क्वेश्चन आएंगे वो देख लेते हैं। इसमें total paper eight, eight paper किए जाएंगे और उसके बाद जो है जनरल नॉलेज का होगा हंड्रेड मार्क्स का और टू आवर्स का होगा ये एग्ज़ाम। और scheme of exam paper wise जो डिटेल है वो दे रखी है इसमें। पेपर सेकंड जो है जनरल हिंदी का पेपर है, ये भी हंड्रेड मार्क्स का होगा और थ्री आवर्स का पेपर होगा ये। पेपर थ्री जो होगा Hindi short, short hand typing का होगा, वो वन थर्टी फाइव मार्क्स का होगा वन आवर में। पेपर फोर होगा हिंदी टाइप राइटिंग का होगा ये, और ये होगा फिफ्टीन मार्क्स का और फाइव मिनट का पेपर होगा ये। पेपर फाइव जनरल इंग्लिश का होगा, फिफ्टी मार्क्स का होगा, वन आवर के लिए होगा। Paper six English short hand का होगा, वन थर्टी फाइव मार्क्स का होगा और टाइम लिमिट इसमें देनी रखी है। पेपर सेवन होगा इंग्लिश टाइप राइटिंग का, फिफ्टीन नंबर का ये होगा मार्क्स, इसके फिफ्टीन नंबर का होगा और फाइव मिनट के लिए होगा। पेपर एट जो होगा कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट होगा, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा और वन एंड हाफ मतलब डेढ़ घंटे का ये पेपर होगा, इसमें जो टाइम दिया हुआ है, ठीक है। और फिर इसके बाद हम देख लेते हैं ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह जैसे ये दे रखी है, इस पर जाके आप वो एडमिट कार्ड अपना डाउनलोड कर सकते हैं। फिर इसके अलावा जो है UPSC additional private secretary admit card will be available in online mode only, which will be able to downloaded by the candidates by entering their registration number and date of birth. Important information like the name of the candidate, date of birth, photo and the registration number वगैरह will be written on the admit card में लिखा आएगा। और आपका एग्ज़ाम सेंटर वगैरह सब एडमिट कार्ड में होगा और इंस्ट्रक्शन वगैरह भी दिए हुए होंगे, वो अच्छे से केयरफुली पढ़ के जाएं। और नेगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, ये सब आपके उसमें नोटिफिकेशन में दी हुई है। इसमें मैंने पहले एक वीडियो बनाई हुई है, आप चाहे तो उसे भी चेक कर सकते हैं। ओरिजिनल फ़ोटोग्राफ्स लेके जाने हैं, voter ID card, ID proof के लिए इस तरह की चीज़ें लेके जानी है एग्ज़ाम के टाइम पे। और एक चीज़ और बता दूं, ये जो एग्ज़ाम डिटेल मैंने पेपर एट पेपर दिए हैं, तो किस ए, एक ही दिन होंगे या अलग-अलग टाइम में होंगे या डेट में होंगे, वो सब आपके एडमिट कार्ड में आएगा। तो इसलिए एडमिट कार्ड को केयरफुली पढ़ के जाएं और एडमिट कार्ड लेके भी जाना होता है। ये तो एक मतलब नॉर्मल सी बात है, जनरली बात है कि एडमिट कार्ड के बिना एंट्री नहीं मिलती, ठीक है। और ये, ये जो उसमें इंस्ट्रक्शन दिए हुए होंगे वो भी ज़रूर केयरफुली पढ़ें और उसको फॉलो करें। आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे और लोगों को भी या और स्टूडेंट्स को भी इससे हेल्प मिल सके। और इससे रिलेटेड भी जो जनरल स्टडी या जनरल नॉलेज की जो वीडियो होगी मुझे अवेलेबल मुझे लगेगी इंपॉर्टेंट, वो भी मैं अपलोड करती रहूँगी, इसलिए मेरे चैनल पर बने रहें। और भी किसी तरह की क्वेरी है तो आप उसे भी मेरे साथ मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। और इसके अलावा और law Allahabad high court law clerk training का इंटरव्यू डेट भी आ गई है, तो आप उसे भी चेक कर, कर सकते हैं। और एडमिट कार्ड भी आ गए हैं तो आप उसे भी चेक कर सकते हैं। मुझे काफ़ी व्यूवर्स ने पूछा था, इसलिए मैं इसी वीडियो में बता रही हूँ, और हो सकेगा तो मैं नई वीडियो भी बना दूँगी इसके लिए। आपको जैसे ठीक लगे आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। तब तक के लिए बाय बाय।